Hello everyone, welcome to commerce lectures. आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्व बिजनेस स्टडीज़ का एक topic controlling process. Controlling chapter आज इस टॉपिक के बाद ख़त्म हो जाएगा। ये कंट्रोलिंग चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। सो, कंट्रोलिंग के प्रोसेस के बारे में हम पढ़ते हैं। First point is setting up of standards. Controlling process, सबसे पहले कंट्रोलिंग फिर से एक बार बता दूं क्या चीज़ होती है। जब हम क्या करते हैं, एक्चुअल परफॉर्मेंस और प्लान परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं। कंपेयर करने के बाद अगर कोई डिफरेंस आता है उसका रीज़न फाइंड आउट करते हैं और फिर उसे करेक्ट करते हैं। This is controlling. तो कंट्रोलिंग का जो डेफिनेशन है उसी के अंदर ही प्रोसेस है। सबसे पहले क्या बताया मैंने, कंपेयर करना है ना। तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेप इसमें क्या होता है, सेटिंग अप ऑफ स्टैंडर्ड्स। सबसे पहले स्टैंडर्ड्स हम सेट करते हैं। स्टैंडर्ड्स यानी प्लान परफॉर्मेंस, यानी प्लानिंग करते हैं कि ये जो है इतना हमारा काम पूरा होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर आप एक कंपनी, आपकी फैक्ट्री, आप पेन बना रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने एक स्टैंडर्ड सेट कर लिया, एक प्लान परफॉर्मेंस सेट कर ली कि आपको ten thousand pens per day manufacture करनी है। तो ये क्या किया आपने, स्टैंडर्ड सेट करे हैं। स्टैंडर्ड्स का मतलब क्या होता है, targets with which the actual performance is compared. ठीक है, ये स्टैंडर्ड्स क्या होता है, एक तरह के टारगेट्स होते हैं जिसके साथ एक्चुअल परफॉर्मेंस को कंपेयर किया जाता है, है ना। प्लान परफॉर्मेंस और एक्चुअल परफॉर्मेंस को कंपेयर किया जाता है। मस्ट बी न्यूमेरिकल टर्म्स, और ये स्टैंडर्ड्स जो होते हैं न्यूमेरिकल टर्म्स में होने चाहिए हमेशा। ठीक है, यानी नंबर्स में। हम ऐसा स्टैंडर्ड सेट नहीं कर सकते कि मैं अपने एम्प्लॉयज़ का सोच रहा हूँ कि बिहेवियर में थोड़े चेंजेस लाऊं, मोटिवेट करूँ उन्हें। अभी मेरे एम्प्लॉयज़ टेन परसेंट मोटिवेटेड हैं, अब देखता हूँ कि नेक्स्ट मंथ में कितना कर पाऊँगा। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट मंथ मुझे फिफ्टी परसेंट उन्हें और मोटिवेट करना है, ऐसा कुछ नहीं होता है। ठीक है, न्यूमेरिकल टर्म्स में बेसिकली ये सेट होते हैं, जैसे कि इतना यूनिट्स हमने प्रोड्यूस कर दिया या इतना यूनिट्स हमने सेल कर दिया, इस तरह से। Specified time limit within which they have to be achieved, और ये टाइम लिमिट भी बताएं। जो आप स्टैंडर्ड सेट करेंगे उसमें ये भी बताया जाएगा कि जो भी आप काम कर रहे हैं, जैसे टेन थाउजेंड आपने बोला कि पेन्स पर डे आपने मैन्युफैक्चर करने हैं, तो ये जो पर डे हो गया ना, ये टाइम लिमिट होगी कि एक दिन के अंदर मैन्युफैक्चर करने हैं। टाइम लिमिट इसलिए ज़रूरी है बिकॉज सपोज हमने बोल दिया कि हमें टेन थाउजेंड पेन्स जो हैं मैन्युफैक्चर करने हैं। अब एम्प्लॉयज़ को क्या पता कि पर डे में करने हैं या पर मंथ में करने हैं या पर ईयर में कर रहे हैं, वो तो कंफ्यूज हो जाएंगे ना, वो तो आराम से बैठे रहेंगे, एक साल में करने होंगे शायद, ये सोच के। तो टाइम लिमिट बताना ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल आपने स्टैंडर्ड या फिर टारगेट सेट कर दिया कि सेल्स पर मंथ कितनी होनी चाहिए, one lakh units. Second point is measuring of performance.
आपने सबसे पहले टारगेट अपना सेट कर लिया, उसके बाद परफॉर्मेंस मेजर करेंगे। परफॉर्मेंस मेजरमेंट का मतलब पता क्या होता है? परफॉर्म जो आपने किया है, जो आपने काम किया है, उसको मेजर करेंगे कि काम एक्चुअली में किया कितना है। Performance is measured by evaluating the work done by employees. Employees ने एक्चुअली में कितना वर्क किया है। जैसे कि हमारा, हमने यहाँ टारगेट सेट किया था कि one lakh units per month sale करनी है, तो एक्चुअली में उन्होंने सेलिंग कितनी करी है, वन लाख करी है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड करी है या एटी थाउजेंड करी है, कितनी करी है, वो एक्चुअली में जो काम किया ना उसको हम मेजर करेंगे यहाँ पे। While measuring it we should keep in mind both qualitative and quantitative aspects. जब हम इसे मेजर करेंगे परफॉर्मेंस को तो हमें क्वालिटी वाइज भी और क्वांटिटी वाइज भी दोनों चीज़ों को देखना है, ठीक है। अब मैंने क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट क्यों बोला, क्योंकि ये हो गया आपका क्वांटिटी यानी वन लाख यूनिट्स, ठीक है, न्यूमेरिकल टर्म्स में। क्वालिटेटिव मतलब क्वालिटी कैसी है जो पेन बनाए, अच्छी क्वालिटी के बनाए हैं या नहीं बनाए हैं, या बस ऐसे ही बस चलता हुआ काम किया है। ऐसा मैंने क्यों बोला कि हम ये क्वालिटेटिव एस्पेक्ट भी देखेंगे, because sometimes employees achieve quantitative aspect. क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, एक लाख का जो टारगेट था क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट था, ये न्यूमेरिकल टर्म्स में था, ये तो अचीव कर लिया एम्प्लॉयज ने फटाफट जैसे तैसे दिन रात में ये बना लिए, बट इग्नोर क्वालिटेटिव एस्पेक्ट, लेकिन उसकी क्वालिटी मेंटेन करना भूल गए। मतलब पेन जो बनाए हैं उसमें प्रॉपर जैसे सफाई से नहीं बनाए, हम ऐसा कुछ भी बोल सकते हैं, प्रॉपर क्वालिटी नहीं है, या फिर उसके जो प्लास्टिक है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है, प्रॉपर जितनी थिकनेस वगैरह करनी चाहिए वो सब नहीं किया उन्होंने। तो अगर क्वालिटी नहीं होगी तो इसका मतलब क्या होगा, ये क्या चीज़ इंडिकेट करेगा कि लो स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिटी आपका प्रोडक्ट का। तो क्वांटिटेटिव के साथ साथ क्वालिटेटिव एस्पेक्ट भी बहुत ज़रूरी है। अभी आया थर्ड पॉइंट। तो सबसे पहले हमने प्लान परफॉर्मेंस तैयार करी, फिर एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर किया कि कितनी हुई है। अभी दोनों को, यानी फर्स्ट पॉइंट जो आपका था और सेकंड पॉइंट जो था, उन दोनों को कंपेयर करेंगे। यानी फर्स्ट में क्या था प्लान परफॉर्मेंस, और सेकंड में क्या थी आपकी एक्चुअल परफॉर्मेंस, उन दोनों को अब क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो कंपेयर किसको करना है, actual performance with plan performance, या स्टैंडर्ड आप कुछ भी बोल लो, बहुत मैच करें। जैसा आपने सोचा था काम बिल्कुल वैसा हुआ, कंट्रोलिंग वहीं खत्म हो जाएगी, बिल्कुल टेंशन ही नहीं, क्योंकि काम जैसा हो रहा है, जैसा सोचा था बिल्कुल वैसा हो रहा है। डेविएशन है, कोई मिसमैच है, जैसा सोचा था कि वन लाख यूनिट सेल करनी है बट एक्चुअली में नहीं हुई इतनी, तो क्या होगा, manager tries to find out that reason. Manager क्या करेगा, रीजन जानने की कोशिश करेगा कि भाई ऐसा हुआ क्यों, जो हमने प्लान किया था उसके अकॉर्डिंग काम क्यों नहीं हुआ, वो जो डिफरेंस आया है क्यों आया है, so that manager can take timely action to bring it on track, ताकि सब कुछ जो है ट्रैक पर आ जाए, अकॉर्डिंग टू प्लान आ जाए।
Fourth point is analysing deviation. अभी इसमें डेविएशन हमने ढूंढे थे, डेविएशन यानी कुछ मिसमैच होना या कुछ डिफरेंस होना, ये डेविएशन जो हमने ढूंढा थर्ड स्टेप में, उसको इसमें एनालाइज किया जाएगा। एनालाइज का इधर क्या मतलब है डेविएशन को? All the deviations are analyse and divided in two categories. इसको एनालाइज करके दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाएगा। कैसे? एक है माइनर डेविएशन, बहुत छोटा सा डेविएशन जो इग्नोर किया जा सकता है, कैन बी इग्नोर्ड, ठीक है। और एक क्रिटिकल डेविएशन जिस पे ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, विच कांट बी इग्नोर्ड। ऐसे दो कैटेगरीज में इसको जो हम डिवाइड कर देंगे। इसको अभी ब्रीफ में, सॉरी, मैं और इसे बड़ा करके समझाती हूँ। यहाँ पे इसको डेविएशंस को एनालाइज करने के दो अप्रोचेस हैं। First one is critical point control. ये पॉइंट क्या कहता है कि फोकस ऑन की एरियाज, जो आपके की एरियाज हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एरियाज है, सारा फोकस उन पे रखा जाता है, which have impact on whole organisation, जिसपे, जिससे क्या होगा, अगर उनमें कोई डिफरेंस आएगा या डेविएशन आएगा ना, तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन पर असर पड़ेगा। इसलिए हम सारा फोकस उन पे करते हैं जो की एरियाज होते हैं। अंडर दिस अप्रोच, इस अप्रोच में क्या किया जाता है, deviations which are of critical nature are focused immediately. जो डेविएशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल नेचर के होते हैं, ठीक है, उन पे जल्दी से जल्दी फोकस किया जाता है। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दे रखा है, जैसे कि प्रोडक्शन कॉस्ट आपकी इंक्रीज हो गई है रुपीज़ फाइव पर यूनिट, आपकी इतनी इंक्रीज होगी प्रोडक्शन कॉस्ट, ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज़ इंक्रीज हो रही है, दोनों एक चीज़ सपोज साथ में इंक्रीज हो रही है, पोस्टल कॉस्ट इंक्रीज हो गई है रुपीज़ टेन, तो जो पोस्टल कॉस्ट है हम उस पर ध्यान नहीं देंगे, उसे इग्नोर कर देंगे। इसका रीज़न इनकर्ड रेयरली, बहुत कभी कभी होती है ये कॉस्ट, है ना। Managers have no control over it, managers का कोई कंट्रोल नहीं है इसमें, कॉस्ट बढ़ गई है तो देना तो पड़ेगा ही भाई, है ना। तो इसको जो है इग्नोर कर दिया जाएगा इसमें। अब आया प्रोडक्शन कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं, जो कि रुपीज़ फाइव पर यूनिट बढ़ गई है। Need to focus urgently, focus की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। क्यों मैंने ऐसा बोला कि ज़रूरत है? Because manager try to find out reason because it will affect the profit of organisation. अगर हम इस पे फोकस नहीं करेंगे तो क्या होगा, प्रॉफिट पर डायरेक्ट असर पड़ेगा, पूरी ऑर्गेनाइजेशन पर असर पड़ेगा। लेकिन इस पे एक बारी के लिए इसको इग्नोर कर सकते हैं, कोई बात नहीं, बहुत छोटा सा मैटर है ये, लेकिन ये जो है काफ़ी क्रिटिकल मैटर है। अगर इसको इग्नोर किया जाएगा तो हमें पूरी ऑर्गेनाइजेशन को प्रॉब्लम होगी। आपके इस अप्रोच का सेकंड पॉइंट है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। अब ये क्या बोलता है, in this approach minor deviations are ignored beyond a specific limit. एक ना स्पेसिफिक लिमिट तय कर दी जाती है कि इस लिमिट तक अगर डेविएशन है तो हम सह लेंगे जैसे जैसे करके, कोई बात नहीं, इग्नोर कर देंगे। बट अगर इस लिमिट से बाहर है तो सहन नहीं किया जाएगा, तो उसको पूरा छानबीन की जाएगी। फॉर एग्जाम्पल हम स्टार्टिंग में हमने जैसे डिसाइड किया था कि Ten thousand per day pens manufacture होने चाहिए, लेकिन टेन थाउज़ेंड से जैसे कि पच्चीस तीस पेन कम हो गए तो कोई बात नहीं, इग्नोर कर देते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है है ना। तो ऐसे छोटी छोटी चीज़ों को इसमें इग्नोर किया कर दिया जाता है एक स्पेसिफिक लिमिट तक। आप एक लिमिट डिसाइड कर लेते हैं कि इस लिमिट तक हम इसे इग्नोर कर देंगे। Manager should not waste time and efforts on finding solution for minor deviation. पर जो माइनर से डेविएशन होते हैं छोटे मोटे से, तो इसमें क्या होता है, मैनेजर अपना टाइम और एफर्ट्स बिल्कुल वेस्ट नहीं करता है कि उन पर ध्यान देगा, छोटे छोटे जो है डेविएशंस पर उनका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करेगा। इसकी जगह वो क्या करेगा, he will concentrate on important matters. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर्स होंगे, जैसे कि हमारे यहाँ प्रोडक्शन कॉस्ट था, इसको छोड़ दिया था, इस पे फोकस करेगा। डेविएशन ऑफ हायर डिग्री, इन सब चीज़ों पे फोकस करेगा वो। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल से रखे हैं, जैसे कि प्रोडक्शन कॉस्ट आपकी इंक्रीज होगी रुपीज टू पर यूनिट, ये एक सिचुएशन थी आपकी। सेकंड सिचुएशन थी प्रोडक्शन कॉस्ट इंक्रीज होगी रुपीज सिक्स पर यूनिट। अभी हमने लिमिट बना दी कि रुपीज टू तक अगर इंक्रीज हो रही है तो चल जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम इग्नोर कर देंगे। Can be ignored up to a specific limit, हमने हमने मेंशन कर दिया स्टार्टिंग में कि अगर टू रुपीज तक बढ़ रही है पर यूनिट तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर दो रुपये से ज़्यादा बढ़ रही है, जैसे कि इसमें सिक्स रुपीज बढ़ गई, तो इसको जो है ध्यान दिया जाएगा। Manager try to find out the reason for deviation. Manager क्या करेगा, इस डेविएशन के लिए जो है रीजन फाइंड करेगा कि ऐसा क्यों है, ये डिफरेंस क्यों आ रहा है, इतनी कॉस्ट क्यों बढ़ गई है। Requires attention because affect profit. और इस चीज़ को बहुत ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन के प्रॉफिट को अफेक्ट करेगा। अभी जो हमने ये पॉइंट पढ़ा ना ऊपर मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, इसके एडवांटेजेस हैं कुछ, ठीक है, कि छोटे छोटे मैटर्स को इग्नोर कर दो, ठीक है, और जो हायर डिग्री के डेविएशन है उनकी तरफ ध्यान दो। इसके क्या एडवांटेज मिलते हैं आपको? Saves time and efforts of manager. Manager का काफ़ी ज़्यादा टाइम और एफर्ट्स जो है बच जाता है टाइम। कैसे? क्योंकि वो सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों पर ध्यान देता है, तो उसको काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल जाता है इंपॉर्टेंट चीज़ों के लिए, छोटी मोटी चीज़ों को वो थोड़ा सा इग्नोर कर देता है। Differentiate between critical and simple problems. अगर हम ये यूज़ करते हैं तो हमें पता लग जाता है कौन सी क्रिटिकल प्रॉब्लम है और कौन सी सिंपल सी प्रॉब्लम है। सिंपल प्रॉब्लम को एक बार के लिए इग्नोर कर देता है मैनेजर, टॉप लेवल के मैनेजर्स उसे इग्नोर कर देते हैं और उसको सबॉर्डिनेट्स को या छोटे लेवल के मैनेजर्स के हैंड में दे देते हैं कि तुम उसे हैंडल कर लो। Managers can get time to focus on important matters, ठीक है। मैनेजर को ऑब्वियस सी बात है अगर वो इंपॉर्टेंट मैटर पे ध्यान देगा तो उनके लिए उसको बहुत सारा टाइम मिल जाएगा, पूरा फोकस कर पाएगा वो इंपॉर्टेंट मैटर्स पे। Routine problems are left to subordinates, और जो रूटीन के प्रॉब्लम्स होते हैं छोटे मोटे वो सबॉर्डिनेट्स पर छोड़ दिए जाते हैं। फिफ्थ पॉइंट है अब इसका, लास्ट पॉइंट है आपका कंट्रोलिंग के फंक्शन का, सॉरी प्रोसेस का। Final step in controlling is to take corrective steps to bring everything on track. So last step आपका क्या है, जो भी आपने कंपेयर करने का डेविएशन आया था ना, उसके लिए जो डिफरेंस आया था, वो रीजन जो था, उसके लिए करेक्टिव स्टेप्स उठाएँगे, यानी उसको करेक्ट करने के लिए स्टेप उठाएँगे ताकि सब कुछ ट्रैक पे आ जाए। ट्रैक पे आने का मतलब क्या है, अकॉर्डिंग टू प्लान चले सब कुछ। यानी स्टार्टिंग में जो फर्स्ट स्टेप में हमने प्लान परफॉर्मेंस बनाई थी ना, तो हमारी जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है वो प्लान परफॉर्मेंस के बराबर आ जाए, इस स्टेप में वो किया जाता है।
When deviations are minor, suppose minor सा डेविएशन है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है, विद इन एक्सेप्टेबल लिमिट्स, हम इनमें से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, या माइनर डेविएशन बोल सकते हैं, या विद इन एक्सेप्टेबल लिमिट्स यानी ऐसी लिमिट जो हम एक्सेप्ट कर सकते हैं, जैसे कि अपने पीछे बोला था ना कि रुपीज टू तक हम सहन कर सकते हैं, ठीक है, उतनी कॉस्ट हम बियर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो हो गया एक्सेप्ट कर सकते हैं, एक्सेप्टेबल लिमिट्स, उन्हें इग्नोर कर दिया जाता है। डेविएशन जब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरियाज में होते हैं, या फिर they go beyond acceptable limit, या तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल एरिया में होते हैं, या हमारी एक्सेप्टेबल लिमिट, जो लिमिट हम एक्सेप्ट कर रहे हैं उससे ऊपर पहुंच जाए, जैसे कि टू रुपीज से अगर ऊपर इंक्रीज होती है कॉस्ट, तो हम क्या करेंगे, नीड इमीडिएट मैनेजरियल अटेंशन, हम जो है बिल्कुल एकदम अर्जेंटली उस पर फोकस करेंगे, सारा अटेंशन उस प्रॉब्लम को दे देंगे, so that they do not occur in future again, ताकि फ्यूचर में वो दोबारा से प्रॉब्लम ना आ जाए। आगे इसमें है टेकिंग करेक्टिव मेजर्स में इन्वॉल्व, किस टाइप के हम करेक्टिव स्टेप्स उठा सकते हैं, वो मैंने इधर दो मेंशन करे हैं आपको, वैसे बहुत सारे हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्जी से। रीडिजाइन प्लान्स एंड स्ट्रैटेजीज, जैसे कि प्लान्स दोबारा बना दो, स्ट्रैटेजीज दोबारा बना दो, लेकिन कब बनाओगे, if they are not matching with business environment, अगर बिजनेस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग वो नहीं मिल रहे हैं, दोबारा बना दो प्लान, कोई बात नहीं, चेंज कर दो plan. Send employees for training, आप एम्प्लॉयज़ को जैसे ट्रेनिंग के लिए भेज सकते हो, लेकिन कब, अगर उनकी परफॉर्मेंस जो है इनएफिशिएंट है, वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, सही से उनको काम नहीं आता, तो ट्रेनिंग पर भेज दो। तो ये एक करेक्टिव स्टेप आपने उठाया प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर ही पूरा खत्म हो गया है।